अगर तुमने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ़ौरन सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि तुम्हें मेरे चैनल की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? यार मुझे लगता था कि हमारी जनरेशन कितनी खुशनसीब है, हमने टेक्नोलॉजी को ग्रो करते हुए देखा है, टेलीफोन से स्मार्टफोन तक और डब्बा टीवी से स्मार्ट एल ई डी स्क्रीन तक, हर चीज़ को बदलते हुए देखा है। हमने बचपन में क्रिकेट और फुटबॉल भी खेला है और अब बड़े होकर इस बदलती टेक्नोलॉजी को बेहतर तरीके से इस्तेमाल भी कर रहे हैं और उससे फ़ायदा भी उठा रहे हैं। बस बचपन से लेकर अब तक एक ही चीज़ है जिसने हमें काबू में रखा हुआ है और वो है हमारे अब्बा की डांट। बचपन में जब भी अब्बा डांटते थे तो बस यही सोचा करते थे कि कब बड़े होंगे और अपनी मर्ज़ी के मालिक बनेंगे, अपनी मर्ज़ी से हर चीज़ करेंगे, ज़िंदगी को एंजॉय करेंगे। और हमारे बड़े होने के साथ साथ टेक्नोलॉजी भी बेहतर से बेहतर होती गई। लेकिन अफसोस, हमारे अब्बा ने तो वक्त के साथ साथ हमें आज़ादी देना शुरू कर दी, लेकिन टेक्नोलॉजी के इंप्रूव होने के साथ साथ एक नए अब्बा भी पैदा होने लगे और वो है PEMRA, जिसने आजकल जिम्मेदारी उठा ली है हर चीज़ पर पाबंदी लगाने की। बस जहाँ से दिखता है सोसाइटी बिगड़ रही है, फ़ौरन अब्बा बन के बैन लगाना शुरू कर देता है। पर इस अब्बा का एक ही मसला है, ये उन्हीं को दबाता है जिनके पीछे कोई सपोर्ट नहीं होता, और जिनके पीछे सपोर्ट होता है वो सारे बैन हटवा लेते हैं। अब जलन ड्रामे को ही देख लो, लोगों ने इतना शोर मचा मचा के अब्बा को जगाया और PEMRA ने जागते ही इस ड्रामे पर बैन लगा दिया, लेकिन अब ये ड्रामा फिर से ऑन एयर हो रहा है। खैर, आज मैं किसी ड्रामे की पाबंदी पर बात नहीं कर रहा, ये तो रोज़ का ड्रामा हो गया PEMRA के लिए। आज मैं जिसके बारे में बात कर रहा हूँ ये शायद हमारी मीडिया इंडस्ट्री को नया रास्ता दिखा सकती है, और वो है वेब सीरीज़। क्योंकि लोग आजकल इतने बिजी हो गए, इन्हें तीन तीन घंटे की मूवीज़ या महीनों चलने वाले ड्रामे नहीं देखने, इन्हें चाहिए क्विक एंटरटेनमेंट, और वेब सीरीज़ यही फराहम करती है अगर उसकी स्टोरी अच्छी और हटके हो। तो पाकिस्तान में पहली वेब सीरीज़ बनी विमेन एम्पावरमेंट के बारे में, जिसका नाम रखा गया चुड़ैल्स, जिसमें काफ़ी जाने माने चेहरे लिए गए। अब नाम से तो समझ ही गए होंगे कि इसमें आज के ज़माने की औरतों को दिखाया गया है और कैसे वो सोसाइटी के तौर तरीके तोड़ के अपने लिए रास्ते बनाती हैं। लेकिन हमारी सोसाइटी को तो आदत है औरतों को घर में दबकर रहते हुए देखने की। मुंहफट या पावरफुल औरतें इस सोसाइटी को कभी हजम ही नहीं हुई, और बस यही हुआ चुड़ैल के साथ भी। एक सीन में इस सोसाइटी के काले चेहरे को दिखाया गया कि कैसे एक अकेली औरत इस माशरे में रहकर सर्वाइव करती है और एक मुकाम हासिल करती है। और बस ये कुछ लोगों से बर्दाश्त नहीं हुआ और फौरन मीडिया के अब्बा, मतलब PEMRA यार भूल क्यों जाते हो, उसके सामने रोना शुरू कर दिया कि ये देखें अब्बू जी क्या दिखाया जा रहा है मीडिया पर, इसे बैन कीजिए। और फिर PEMRA ने इस सीरीज को बैन कर दिया। वैसे अमेजिंग बात तो ये है कि इस वेब सीरीज को दूसरे मुल्कों में पसंद किया जा रहा है, लेकिन जहाँ इसे बनाया गया वहीं इसे बैन कर दिया गया, क्योंकि हमें इस बात की बिल्कुल इजाज़त नहीं है कि हम क्या देखें और क्या नहीं। आजकल हर किसी के हाथ में स्मार्टफोन है और कौन इसे कैसे इस्तेमाल कर रहा है हर कोई जानता है। उसके बावजूद PEMRA को अब्बा बनकर हर वो चीज़ बैन करनी होती है जो उसके हिसाब से सही नहीं। अच्छा, कोई मुझे ज़रा ये बताए, चुड़ैल को तो बैन किया गया क्योंकि इसमें नाज़ेबा अल्फाज का इस्तेमाल हुआ है, हालांकि सुबह शाम हमारी सोसाइटी में यही सब हो रहा है, लेकिन दिखा नहीं सकते वरना PEMRA बैन कर देगा। तो फिर न्यूज़ चैनल अब तक क्यों नहीं बैन हो रहे? जब न्यूज़ लगाओ किसी के रेप की न्यूज़ आ रही होती है, कोई शो लगाओ तो किसी के रेप के बारे में डिस्कस हो रहा होता है, और इस सबसे तंग अगर बाहर चले जाओ तो हर जगह मर्दाना कमजोरी के इश्तेहार दीवारों पर नजर आते हैं। अगर ये सब हमारी सोसाइटी में एक्सेप्टेबल है तो चुड़ैल को देखकर कुछ लोगों के पेट में क्यों गड़बड़ हो रही है? सच बताऊं, मैंने अब तक ये सीरीज नहीं देखी, सिर्फ इसके प्रोमोज ही देखे हैं, पर मैं इस बारे में बात इसलिए कर रहा हूँ कि इसके पीछे किसी की मेहनत लगी और किसी के पैसे। अगर न्यूज़ वाले जो हो रहा है वो दिखा के आगाही दे रहे हैं, तो ये ड्रामे और वेब सीरीज भी तो वही कर रहे हैं, तो उन पर बैन क्यों? और जो लोग ये बोलते हैं कि ये सब फैमिली के साथ बैठ के देखने में अच्छा नहीं लगता, तो सबके पास स्मार्टफोन है और सब लोग इसमें बहुत कुछ देख भी रहे हैं। और वैसे रेप की न्यूज़ और कमजोरी के इश्तेहार देखते वक्त भी फैमिली अक्सर साथ ही होती है, तो उन पर भी बैन लगवाओ। और जो लोग ये बोलते हैं कि इस तरह के शोज फैमिली ओरिएंटेड नहीं है, यही लोग जब बाहर निकल के गंदी गंदी गालियों से बात कर रहे होते हैं तब ये ख्याल नहीं आता कि किसी की माँ बहन वहां से गुजर रही है, लेकिन अपने घर में इनको सारी तमीज़ और तहजीब याद आ जाती है। चुड़ैल के बैन होने पर हमारे टीवी स्टार्स भी काफी नाखुश हैं और उन्होंने अपने गुस्से का इज़हार ट्विटर पर कुछ इस तरह किया। asim abbasi, जिसने वेब सीरीज डायरेक्ट की है, लिखते कितनी अजीब बात है कि चुड़ैल को इंटरनेशनल अप्रिसिएशन मिल रही है और जहाँ इसे बनाया गया वहीं बैन कर दिया। ये वेब सीरीज netflix पर रिलीज की गई है और ये ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसे पाकिस्तान का वही तबका इस्तेमाल करना जानता है जो मिडिल क्लास या उससे ऊपर है। तो osman khalid butt इसी के बारे में लिखते हैं कि netflix पर पाकिस्तान के टॉप सर्चेज में चुड़ैल जैसे शोज ही शामिल हैं, तो मुझे उम्मीद है कि लोग इन्हें बस कहानी के लिए ही देखते होंगे। sanam saeed लिखती है कि इस तरह के शोज बैन करने का मकसद अगर यह है कि इससे रेप बंद हो जाएंगे तो ये सोच गलत है। anoushey ashraf लिखती है कि अच्छी या बुरी चुड़ैल है तो एक वेब सीरीज ही, जिसे नहीं देखनी वो नहीं देखे, लेकिन दूसरों से उनका फ्रीडम क्यों छीना जा रहा है। और ऐसे बहुत से स्टार्स ने इसी तरह की बातें लिखी हैं। तो PEMRA को अगर इतना ही अब्बा बनने का शौक है तो न्यूज़ चैनल्स में सिर्फ मर्दों को ही न्यूज़ एंकर बनाया जाए, क्योंकि फीमेल एंकर्स आजकल क्या कर रही हैं ये सब जानते हैं। और ड्रामे और मूवी सब कुछ बैन कर दे, क्योंकि अगर एक आर्टिस्ट अपनी क्रिएटिविटी नहीं दिखा सकता तो बेहतर है वो कुछ और काम कर ले, क्योंकि इंसान वही बोलता और करता है जो वो देखता है। और हमारी सोसाइटी में आजकल हर जगह जितना गंद फैला हुआ है, अगर उसे ठीक नहीं कर सकते तो उसे दिखाने वालों की आवाज़ ही बंद ना की जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। तुम इस बैन के बारे में क्या सोचते हो नीचे कमेंट्स में बताओ। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करो, शेयर करो। अगर मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब करो और बेल आइकन दबा के ऑल पर क्लिक करना, ताकि तुम्हें मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। और हाँ, जाते जाते मेरी पिछली वीडियो भी देखते जाओ। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।